Very very good morning. देखिए कितने सुंदर सुंदर फूल आए हैं आज मेरे गमले में, और कुछ तो मेरी बेटी ने तोड़ लिए हैं पूजा के लिए।
हेलो एवरीवन, welcome back. आज है मंडे और आज का ब्लॉग मैं शुरू कर रही हूँ मॉर्निंग से। और आप बताइए कैसे हैं। और मैंने वॉक वगैरह कर ली है।
वॉक करने के बाद मैं आ गई किचन में, क्योंकि बच्चों को स्कूल जाना है। और ये आलू मैं पहले ही चढ़ा के गई थी, इस कुकर में आलू हैं। आज है सोमवार और सुबह के बज रहे हैं सवा छः, साढ़े छः हो रहा है, तो थोड़ा जल्दी उठ गई थी क्योंकि काम आज ज़्यादा था। तो बस आलू तुरंत मैंने जैसे ही मैं उठी आलू चढ़ा दिए, फिर मैंने अपना गर्म पानी और अपना वॉक करने के लिए निकल गई थी। सो कल आए थे बहुत सारे गेस्ट। जैसे मैंने आपको बताया था कि मेरा घर बनना है, तो उसी के जिनको दिया था घर बनने के लिए कॉन्ट्रैक्टर और इंजीनियर, वही सब आए थे। आर्किटेक्चर भी आए हुए थे, क्योंकि स्ट्रक्चर पूरा बन के खड़ा हो गया है और बस उसकी फिनिशिंग वगैरह है, प्ला-, प्लास्टर होना बाकी है और अंदर किचन है, बाथरूम है, इन्हीं सब चीज़ों के बारे में वो मतलब पूछने आए थे कि कैसे क्या बनेगा, डिज़ाइन दिखाने आए थे। तो कुछ एक की डिज़ाइन तो पसंद आई, कुछ एक डिज़ाइन की पसंद नहीं आई। और कमरे की डिज़ाइन अच्छी लगी, कैसे क्या करेंगे वो, लेकिन किचन में अभी मसला फंसा हुआ है। किचन में देखते हैं क्या करना है, क्योंकि मुझे लेना है फ्यूचर में डिशवॉशर, तो उसके लिए जगह नहीं बन पा रही है। वैसे किचन मेरा छः बाई नौ, छः बाई ग्यारह का है, तो किचन में साइज़ तो सही है, लेकिन फिर भी डिशवॉशर के लिए जगह नहीं निकल पा रही है। तो मैंने उनसे कहा है कि कोई दूसरा डिज़ाइन सेलेक्ट करके बताएं मुझे, और पूरा वास्तु के वास्तु के अकॉर्डिंग हो, क्योंकि मैं वास्तु ज़रा फॉलो करती हूँ, तो मैंने कहा वास्तु के अकॉर्डिंग हो। सो यही सब चीज़ों में थोड़ा टाइम लग गया, कल रात देर भी हो गई थी। तो देखते हैं आगे कैसे बनता है, क्या होता है। मैं आपको सब आने वाले ब्लॉग में दिखाऊंगी क्या-क्या हो रहा है। और यहाँ मैं बच्चों के लिए पराठे सेक रही हूँ, और पराठे मैं थोड़ा ज़्यादा सेक लूँगी क्योंकि हम लोगों का है व्रत और हम लोगों को करना है rudraabhishek. आ, मैं जिनको मानती हूँ गुरुजी अपना, तो आज वो ऑनलाइन कराएंगे, तो ऑनलाइन ही rudraabhishek सब अपने अपने घर में बैठ के करेंगे। तो उसी तरीके से मुझे rudraabhishek करना है। तो अभी बस झाड़ू वाड़ू लगा के पहले तो मैं पीऊँगी चाय, और फिर उसके बाद झाड़ू लग गई है और पोछा ओछा लगा के फिर मैं अपना फिर मैं अपना पोछा लगाऊंगी। और पोछा लगाने के बाद जाऊंगी गंगा जी, क्योंकि गंगा जी से गंगा जल भी लाना है, rudraabhishek करना है और थोड़ा स्नान भी कर लेंगे इसी के बहाने। सो यहाँ हम लोग गंगा जी आ गए थे और ये बड़ी वाली पाँच लीटर की कट्टी है, ये ऑयल की कट्टी थी, इसको हमने अच्छे से वॉश कर लिया मैंने, और इस ये में गंगा जल ले लेंगे और हस्बैंड मेरे जा रहे हैं गंगा जल लेने। तो ये मतलब बहुत पीछे घाट बना हुआ है, यहाँ भीड़ बहुत कम होती है और जल बिल्कुल साफ़ सुथरा मिल जाता है, तो हम लोग अक्सर वहीं जाते हैं। ये फ़र्रुखाबाद में दुर्वासा आश्रम है, उस तरफ बना हुआ है घाट, तो वहीं जाते हैं। और ये मेरा rudraabhishek जो मैंने किया था वो है, क्योंकि एक्चुअली मैं जिस फ़ोन से कर रही थी ऑनलाइन rudraabhishek कर रही थी, वही फ़ोन था और बच्चे घर पे थे नहीं तो वीडियो बन नहीं पाया। ये लास्ट में जब मैं अपने भगवान को स्थापित दोबारा करने जा रही थी और ये सब हटा के, तो मैंने सोचा चलो एक फ़ोटो खींच लेते हैं, एक छोटा सा वीडियो बना लेते हैं, कम से कम आप लोगों को दर्शन करा देंगे। तो बहुत ही अच्छे से और बहुत ही मतलब मगन होके हम लोगों ने rudraabhishek करा। उन्होंने ऑनलाइन बहुत अच्छे से समझाया था, बहुत अच्छे से बताया था। और ये शाम का वक्त है और व्रत था सारा दिन हम लोगों का, तो अब यहाँ पे बन रहा है खाना शाम को व्रत वाला। ये मैं आलू आलू टमाटर की सब्ज़ी यहाँ पे बनाऊँगी, और क्योंकि व्रत वाली आलू टमाटर की सब्ज़ी का टेस्ट कुछ अलग ही आता है, उसमें कोई मसाले वसाले नहीं पड़ते हैं। अच्छे से टमाटर और हरी मिर्च डाल के, धनिया वगैरह डाल के खट्टी खट्टी सब्ज़ी बनती है और ये पूड़ी के साथ बहुत ही अच्छी सब्ज़ी लगती है। मेरे यहाँ ये सब्ज़ी सबको पसंद है, स्पेशली पूड़ी के साथ बन जाए तो फिर मज़ा आ जाता है, बच्चे भी बहुत शौक़ से खाते हैं। तो यहाँ मैं अपना धनिया जीरा अलग पीस के रखती हूँ, तो वही मैं डाल रही हूँ। और अब बनाएंगे फटाफट पूड़ी, क्योंकि सब्ज़ी में मैंने पानी डाल दिया है और इसको थोड़ा सा एक दो उबाल आने तक अच्छे से पका लेंगे पाँच दस मिनट के लिए। तो बस फटाफट पूड़ी बनाऊंगी और फिर हम लोग करते हैं अपना डिनर व्रत का। सो फ्रेंड्स, यही है आज का ब्लॉग और बहुत एक्साइटेड हूँ अपने घर के लिए। देखिए कैसे वो बन के निकल के आता है। पूरा एलिवेशन भी काफ़ी चेंज हो गया है, काफ़ी चेंज कर दिया उन्होंने, क्योंकि थोड़ा सा इंक्रीज़ एरिया कराया है, मोमटी थोड़ी सी बड़ी करवाई है, तो इसलिए बाहर का एलिवेशन भी चेंज हो गया है। पहले कुछ और था, अब कुछ और हो गया है। बस होप सो यही है कि अच्छे से बन जाए, क्योंकि बहुत उम्मीदों से मैंने अपना घर बनवा रही हूँ। है ये भी घर अच्छा है, शादी करके मैं यहीं आई थी तो अच्छा तो है ही मेरे लिए, लेकिन फिर भी हम लोगों को शिफ्ट होना था, क्योंकि यहाँ पर उतनी पढ़ाई की और भी कोई फैसिलिटीज़ इतनी नहीं है फ़र्रुखाबाद में। और मेरी दो ही बेटियाँ हैं, उनको अच्छे से पढ़ाना है, तो मैंने सोचा भैया वहीं पे चलो ले लेते हैं घर। तो बस यहाँ हम लोग खाना खा रहे हैं। अब आने वाले समय में मैं आप लोगों को घर दिखाऊंगी मैं अपना कैसा बन रहा है। सो फ्रेंड्स, यही आज का ब्लॉग है। इस ब्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।